हलो दोस्तो आज शा करता हूँ आप सब बढ़ जाहोंगे आपके अपने यूट्यूब जर्नल जर्नी टॉक्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हिंदी व्याकरन के कुछ एक बहुत ही महतुपन प्रेशन ज दोस्तो वीडियो में बने रहे हैं वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं पहले प्रेशन से दोस्तो पहले प्रेशन में आपको बताना है शुद सब्द बताना है कि कौन साइन में सुद सब्द है 41 से 45 तक दोस्तो आपको बताना है पूझ्य कैसे लिखा जाता है तो, जो पूझ्य है वो अप्शन B जो है, वो सही रहेगा, पूझ्य इस तरह लिखा जाता है. और दोस्तो अगला जो प्रेशन है उसमें आपको बताना है दिक्षा कैसे लिखा जाता है तो दोस्तो आप कुमेंट करके बताएं इनमें से कौन सा सही आंसर हेगा दिक्षा किस तरह लिखा जाता है अगला जो प्रेशन है बिसिष्ट तो आपको बताना है कि बिसिष्ट किस तरह लिखा जाता है और दोस्तों अगले प्रेशनों में आपको समास बताना है कि कौन सा समास है दोस्तों बेहत जो है आपको बताना है बेहत में कौन सा समास है तो दोस्तों बेहत कर्थ होता है बहुत ज्यादा यानि कि इसमें अभ्यवी भाव समास है तो इसका option ए जो है व जो प्रेशन है वो है आपको बताना है पाप मुक्त में कौन सा समास है दोस्तों जो पाप मुक्त का अर्थ होता है वो होता है पाप से मुक्त यानि कि इसमें दोस्तों तत्थपुर्ष समास है यानि कि इसमें करण तत्थपुर्ष समास है ओप्शन ए जो है वो इसका सही हो जाएगा पाप से मुक्त और दोस्टो ततपुर्स समास में कारक का प्रयोग किया जाता है यानि कि ततपुर्स मास जो है इसके आगे भी पांच छे टाइप हैं तो दोस्टो अगर आपको कारक आते हैं तो आप इनको अच्छी तरह से डिफाइन कर सकते हैं कारक जो है करताने करम कोक से के द्वारा संपरदान के लिए आपादान संपरदान के लिए आपादान से जुदाई के अर्थ में अधिकन में पर संभोधन हे अरे भो कुछ इस तरह से अगला जो प्रेशन है 48 धर्मार्थ में कौन सा समास है अगला जो प्रेशन है आपको पताना है चतुरानन में कौन सा समास है दोस्तों जो चतुरानन है इसमें बहुत बरही समास है चतुरानन का अर्थ है चार है आनन जिसके और जो दोस्तों आनन होता है उसका अर्थ होता है मुहूँ अगला जो प्रेशन है आपको बताना है मन चाहा मैं कौन सा समास है तो दोस्तों मन चाहा कर्थ है मन से चाहा तो इसमें भी तत्थपुर्ष समास है इसका जो option C होगा वो सही हो चाहेगा तत्थपुर्ष समास मन चाहा मन से चाहा अगला जो प्रेशन है दोस्तों उसमें आपको सही संदी बिछेद बताना है कि इसका जो संदी बिछेद होगा वो क्या होगा तो दोस्तों जो बयाम है बयाम सब्द में जो इसका जो सही संदी बिछेद रहेगा वो औप्शन D रहेगा B प्लस आयाम अगला जो प्रेशन है श साधा चार का सही संदी बिच्चेद बताना है साधा चार का जो सही संदी बिच्चेद है वो है 7 प्लस अचार तो इसका जो opposition C है वो सही हो जाएगा 7 प्लस अचार अगला जो प्रेशन है निरगुण निर्गुन में आपको बताना है इसका जो संदी बिचेद कौन सा है दोस्तो जो निर्गुन का सही संदी बिचेद है वो है नी प्लस गुन यानि कि इसका जो option A होगा वो सही हो जाएगा अगला जो प्रेशन है आपको बताना है कि विसम में कौन सा संदी बिचेद है तो दोस दोस्तो, non contract का जो सही अर्थ होता है, वो वह होता है, जैसे गैर अनुबंद या फिर अनियत, इसका जो option A होगा, वो सही हो जाएगा, अगला जो प्रेशन है, abstract, abstract का जो सही meaning होता है, दोस्तो, वो होता है, उपसंग शेप, इसका जो option D होगा, वो सही हो जाएगा, अगला जो प्रस्चन है अगला जोप्रेशन है अगला जोप्रेशन है नेगलिजेंस तो दोस्तों नेगलिजेंस का जो प्रमादयशन बी जो है वो सही रहेगा अगला जो प्रेशन है आपको पताना है बाक्यांस के लिए एक सही सब्द उपर कहा गया तो दोस्तों उपर कहा गया इसका जो अर्थ होता है वो होता है उपरियुक्त इसका option B जो है वो सही हो जाएगा अगला प्रेशन है उंचा पाड़ी मैदान तो दोस्त की आग को आपको बताना है क्या कहा जाता है तो दोस्तों जो पेट की आग है उसको जठरानल कहा जाता है तो इसका option A जो है वो सही हो जाएगा जठरानल अगला जो प्रेशन है वो है जो सुन ना सके तो उसे क्या कहा जाता है दोस्तों जो सुन ना सके उसे बाधिर कहा जाता है तो इसका जो option D होगा वो सही हो जाएगा अगला जो question है बोलने में चतुर या निर्फण हो उसे क्या कहा जाता है तो दोस्तो उसे बाच्चाल कहा जाता है तो इसका option C जो है वो सही हो जाएगा तो दोस्तो 25 हिंदी के प्रेसन complete हुए है यह जो operation है आगे हिमाचल जी के के इन दोनों को आप comment करके बताएं